नमस्कार दोस्तों, crime tak में आपका स्वागत है। मैं हूं सुप्रतिम बनर्जी। जैसा कि आप जानते हैं, क्राइम की ज्यादातर कहानियों में कुछ ना कुछ क्लाइमेक्स जरूर होता है, लेकिन कुछ मामले ऐसे भी होते हैं जिसमें क्लाइमेक्स नहीं बल्कि Anticlimax सामने आता है। तो आज मैं आपको क्राइम और इन्वेस्टिगेशन की एक ऐसी कहानी सुनाऊंगा जिसमें Anticlimax उभर कर तफ्तीश में सामने आया। क्या है ये मामला, जब आप सुनेंगे तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको हैरानी भी होगी और आप ये भी रियलाइज करेंगे कि किसी अपराध को करने के लिए किसी इंसान का कोई बैकग्राउंड, किसी खास जगह का होना या किसी खास वक्त पर होना ये जरूरी नहीं है। कहने का मतलब ये कि जुर्म की वारदात को कोई भी कभी भी कहीं भी अंजाम दे सकता है, प्रेडिक्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है। इसीलिए कहते हैं ना कि पुलिसिंग चाहे आप जितनी भी टाइट कर लें, आप जुर्म को पूरी तरह होने से रोक नहीं सकते। हाँ, कुछ घटनाओं में कमी जरूर ला सकते हैं, प्रिवेंशन जरूर कर सकते हैं। बहरहाल अब आइए कहानी की शुरुआत करते हैं। यह घटना जो है दिल्ली की है। 9 जुलाई को, 9 जुलाई 2022 इसी साल एक लड़की ने अमेरिकी सिटीजन सर्विस को एक मेल किया। यह लड़की भी एक अमेरिकन सिटीजन थी और वो दिल्ली में रहती थी, दिल्ली आई हुई थी। तो उसने मेल करके जो बात लिखी अमेरिकी सिटीजन सर्विस को, उसे पढ़कर सिटीजन सर्विस की जो यूनिट है वो लोग बहुत घबरा गए। इस लड़की ने ये लिखा कि उसे एक रोज़ पहले अगवा कर लिया गया है और उसके साथ, अ, रेप हुआ है और बुरी तरह से उसे मारा पीटा गया है और वो इस वक्त कैप्टिविटी में है, यानी उसे बंधक बनाकर रखा गया। ये सुनते ही जो सिटीजन सर्विस के लोग हैं उनके हाथ पांव फूल गए, वो घबरा गए और उन्होंने जो है इसके बारे में अमेरिकी दूतावास को इन्फॉर्म करने का फैसला किया। लेकिन इससे पहले कि बात और आगे बढ़ती, इस घटना के ठीक अगले दिन मतलब 9 जुलाई को इसने ईमेल किया था और 10 जुलाई को इस लड़की ने भारत से ही अपनी मां को फोन किया अमेरिका में। लड़की का नाम सबसे पहले मैं आपको बताऊं, लड़की का नाम है क्लो मैगलगन और क्लो मैगलगन ने अमेरिका में अपनी मां सैंड्रा को फोन किया और ये फोन नहीं, एक वीडियो कॉल था। वीडियो कॉल में उसने ये बताया कि मैं इस वक्त किसी के कब्जे में हूं, उसने मुझे बंधक बना रखा है और मेरे साथ बहुत ज्यादती हो रही है, मुझे अगवा कर लिया गया है, मॉम मुझे बचाओ। और जब वो इस तरह की बातें कर रही थी वीडियो कॉल पर, तब तक पीछे से एक आदमी आया और उसने उसका मोबाइल फोन छीन लिया। अब आप समझिए, भारत में बेटी अकेली है, माँ अमेरिका में है, बेटी को अगवा कर लिया गया है और उस, उस बेटी का मोबाइल फोन उसकी माँ की आंखों के सामने जो है कोई छीन लेता है। उस माँ के दिल पर क्या गुजर रही होगी आप ये सोचिए। इमोशन तो एक जैसे होते हैं, चाहे वो भारतीय हो या अमेरिकी हो। वहां उसके पूरे परिवार में भूचाल आ गया। वहाँ से फौरन लोगों ने अमेरिकी दूतावास को फोन किया भारत में, जो एम्बेसी है अमेरिकन एम्बेसी को, और अमेरिकन एम्बेसी को ये पूरी बात बताई। अमेरिकन एम्बेसी वालों ने अपने तौर पर इस मामले को देखा, सुना, समझा और इसके बाद उन्होंने दिल्ली में चाणक्यपुरी पुलिस स्टेशन में इस सिलसिले में एक रिपोर्ट लिखवाई। ये मामला बहुत हाई प्रोफाइल था, बहुत हाई प्रोफाइल इसलिए क्योंकि एक अमेरिकी लड़की को अगवा कर उसके साथ मारपीट और रेप किए जाने की बात सामने आई थी और देश की राजधानी दिल्ली में अगर इस तरह की घटना होती है तो आप समझिए कि इस घटना की इंटेंसिटी क्या है। तो दिल्ली पुलिस बिल्कुल हाई अलर्ट पर आ गई और एक बड़ी भारी भरकम टीम दिल्ली पुलिस की बनाई गई जिसमें साइबर एक्सपर्ट्स को शामिल किया गया और पुलिस ने इस मामले की तफ्तीश शुरू की। अब तफ्तीश जब शुरू हुई तो सबसे पहले पुलिस ने इस लड़की को ही ढूँढने का फैसला किया। लड़की जो है उसके बारे में कुछ पता नहीं चल पा रहा था क्योंकि वो ऑलरेडी जिसे कहते हैं कि शिकंजे में थी। तो पुलिस ने इस लड़की का इमिग्रेशन फॉर्म जो है वो मंगवाया ताकि लड़की के लोकल एड्रेस के बारे में पता चले। लड़की ने यहाँ आने से पहले इमिग्रेशन फॉर्म भरा था और उस इमिग्रेशन फॉर्म को जब पुलिस ने मंगवाया तो पुलिस ने देखा कि लड़की ने अपना लोकल एड्रेस जो है खसरा नंबर 44 और 45 ग्रेटर नोएडा लिखा था। अब खसरा नंबर 44 45 से बहुत सारे लोग, हो सकता है कि आप लोगों को शायद इसके बारे में जानकारी हो या ना भी हो, ये बेसिकली किसी भी लैंड को डिमार्क करने का एक सरकारी टर्मिनोलॉजी है। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि ये कट्ठा या ये बीघा, तो उसकी एक नंबरिंग होती है, तो सरकार जो नंबरिंग करती है उसको खसरा के नाम से जाना जाता है। तो खसरा नंबर 44 और 45 ग्रेटर नोएडा का पता इस लड़की ने अपनी इमिग्रेशन फॉर्म में भरा था। पुलिस भागी भागी उस पते पर पहुँची। पुलिस को लगा कि हो सकता है कि यही वो मकान हो जहाँ पर उस लड़की को अगवा करके रखा गया हो या जहाँ वो रहती है, हो सकता वहीं किसी ने कब्जा कर लिया हो। पुलिस पहुँची वहाँ और पहुंचकर पुलिस को आप कह सकते हैं कि जोर का झटका लगा या जोर का झटका धीरे से लगा, जो चाहे आप कहें। वहाँ पुलिस ने देखा कि खसरा नंबर 44 और 45 जो है कोई मामूली जगह नहीं, बल्कि वहाँ एक शानदार 5 स्टार होटल खड़ी है। कहने का मतलब ये कि ये जो एड्रेस था बेसिकली वो ग्रेटर नोएडा के रेडिसन ब्लू होटल का था। कहने, अब आप ये समझ लीजिए कि लड़की ने बेसिकली रेडिसन ब्लू होटल का ही एड्रेस दिया था। पुलिस फौरन होटल में पहुँची, फ्रंट ऑफिस में जो लड़की है क्लो मैकलघन, उसके नाम से पुलिस ने पता किया कि क्या ये लड़की यहाँ पर रहती है, यहाँ आई है। उस लड़की के बारे में पुलिस को ये जानकारी मिली। 9 जुलाई को ये सारी घटना हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन पुलिस को तफ्तीश के दौरान पता चला कि ये लड़की भारत जो है वो 3 मई 2022 को आई है। तो पुलिस ने वहाँ रेडिसन ब्लू में पूछा कि क्या 3 मई 2022 को कोई अमेरिकी लड़की ने यहाँ चेक इन किया था।
और होटल वालों ने जो जवाब दिया उसने पुलिस को फिर से झटका दिया। होटल वालों ने कहा कि नहीं, हम न तो किसी इस नाम की कोई लड़की को जानते हैं और न ही कोई ऐसी गेस्ट हमारे पास कभी रही है। अब पुलिस जो है वो परेशान हुई और उसने उस लड़की का व्हाट्सएप नंबर पता किया। व्हाट्सएप नंबर पता करने के बाद पुलिस ने सोचा कि इसका आईपी एड्रेस निकलवाया जाए। जब आईपी एड्रेस निकल आएगा तो फिर हम उसके सहारे इस लड़की को ढूँढने की कोशिश करेंगे। इससे पहले मैं आपको बताऊँ कि पुलिस ने इस लड़की के ईमेल के जरिए भी इसको लोकेट करने की कोशिश की थी और पुलिस ने याहू का, याहू के पोर्टल से इसने ईमेल जनरेट किया था, तो पुलिस ने उसका भी आईपी एड्रेस लोकेट करने की कोशिश की थी, लेकिन पुलिस को तब बहुत ज़्यादा कामयाबी नहीं मिली। और पुलिस को जब व्हाट्सएप नंबर का पता चला तो पुलिस को लगा कि चलो अब इस नंबर के जरिए ही सही हम उस लड़की तक पहुंचने में कामयाब होंगे। लेकिन वो नंबर अनट्रेसेबल था और पुलिस को लगा कि इसने वीडियो कॉल किया होगा, तो जिस नंबर से, जिस जगह से उसने वीडियो कॉल किया है वहां का आईपी एड्रेस हम निकालेंगे। और एक और हैरानी की बात यह थी कि यह वीडियो कॉल इस लड़की ने अपने मोबाइल फोन से तो किया जरूर था, लेकिन अपने मोबाइल फोन का जो डेटा होता है यानी इंटरनेट सर्विस, उसको इसने यूज नहीं किया था, बल्कि किसी और के वाईफाई कनेक्शन की मदद से इसने वो वीडियो कॉल किया था। इसके बाद पुलिस जो है उस वाईफाई कनेक्शन के बारे में पता लगाने की शुरुआत करती है और जब पुलिस ये पता करती है तो पुलिस जो है फाइनली एक नंबर को इंटरसेप्ट करती है, वाईफाई नंबर के, वाईफाई का जो आईपी एड्रेस है उसको इंटरसेप्ट करती है, पता करती है और पता चलता है कि ये वाईफाई जो है वो दिल्ली के पास ही गुड़गांव में एक लोकेलिटी में एक्टिव है। लेकिन इस लड़की के अपहरण का या उसके साथ जो भी ज्यादती हो रही थी उसका गुड़गांव से क्या कनेक्शन था, ये बात जब पुलिस को पता चली तो धीरे-धीरे करके पूरी कहानी सामने आई और पुलिस वाले बहुत शॉक्ड हुए, बहुत हैरान हुए। कहानी का ये जो हिस्सा है ये मैं आपको बस एक छोटे से अंतराल के बाद बताऊंगा। प्लीज मेरे साथ बने रहें।